मकर संक्रांती के साथ ही सिंदे वे पंजाबी समुदाय द्वारा प्रमुख पर्व लालोई याने लोहडी इंदा और शेहर में धूम धाम के साथ मनाया गया इस दोरान समाज की महिलाओं ने वरत रख कर समाज और परिवारों के कल्यान की मंगल कामना की महीं समाज जनों ने परियावरन संरक्षन का ध्यान रखते हुए लकड़ी का उपयोग कम से कम करते हुए गोबर के कंडे और घास की पिंडों का इस्तमाल किया लोधीपुरा में लाल लोई सजाए गई जहां पर महापौर मालीनी गौर पहुँची पूजा अर्चनाभी की साथ ही इस पर्व की सभी को उन्होंने बधायां दी जोरान समाज के सभी लोगों ने लाल लोई की नाचते जूमते परिक्रमा की आज बहुत ही सुन्दर सिंदी समाज और सिख समाज का लाल लोई पर्व ए मैं सभी समाज जन को बहुत बहुत बधाई देती हूँ शुपकामना देती हूँ और हमारे लोधीपुरा दो नमबर में है मा पंजवानी जी इस कारिक्रम को बहुत ही अच्छे तरीके से मनाते ह पूरे मोहले वाले इस कारिक्रम में इखटे होते हैं किसी प्रकार का कोई बहुत भाव नहीं सभी लोग इस त्योहार को हर्षोल लास्त मनाते हैं और हमा पंजवानी जी सितला मार्ता बजार एशोसेंद के अध्यक्ष भी अभी निर्वाचित हूए मैं उनको निर्वाच का होता है इसका बहुत महत्व है और खासकर पंजाब और सिंदी समाज में बहुत ही उत्साह से मना जाता है पंजाबियों का जो लोडी परवर होता है वो होली के आसपास होता है और यह सिंदी समाज का लाल लोई परवर है और इसके लिए में बहुत बढ़ाई दर्तु श लालोई फर्वां जो रीजन है वो यह हैं कि लालोई एक माता होती है वो अपने बच्छे को प्रोटेक्ट करोता कि इस वज़े से यह वंहें आरे मौले में मैं इसका कुछ जादा ही हर्षfish ओला से मनाया जाता है कि यहां पर हम ही एक सिंदी परिवार है लें कि इस works को इतनी खुशी से मनाते हैं और इतना इंजॉइ करते जो के इस डिस्वरire हम सिंदी हैं बालना हो थाग पाल灯 हो